Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
एक शब्द होता है धई, यानी कि धान। ये जो शब्द है यानी शब्द है, ये बहुत पुराना शब्द है भारत का। इस धई से, इस धान से, इस धन्य से, इस धन्यवाद से सारे शब्द बने हुए हैं। इसको भात भी बोलते हैं, जो हम भात भरते हैं अपनी बहनों का और अपनी माताओं का जो कहते हैं। पुराना रिवाज रहा है कि हर घर में चावल यानी दही पैदा होते थे। चावल नाम हमारा नहीं है, चावल नाम बाहर से आया है, पर चावल ज्यादा प्रमुख है। तो दही या धान बोलेंगे या धन बोलेंगे। तो दही या धान या धन जब हर घर में पैदा होता था और आज भी होता है, और इसी दही से धान का एक नाम और भी है जिसको करु बोलते थे। करु माने पके हुए दही या पके हुए चावल। उसी से करु प्रदेश बना है, कुरु प्रदेश बना है, कुरुक्षेत्र बना है, कुरुखेत बना है, यानी हरियाणा बना है। तो ये जो नाम है दही और धन्य का, इसलिए कहते थे धन धान्य से भरपूर रहें। धन जो आज पैसे में चलता है, रुपए में चलता है, ये रुपए पैसे तब नहीं छपते थे बुद्ध के काल से पहले या बुद्ध के समय या बहुत पहले, जब हम समण हुआ करते थे। हमारा जितना भी संपत्ति होती थी वो सारी की सारी धई होती थी, धन्य होती थी, धान होती थी, और जिसको आज के समय हम कहते हैं कि चावल लगा रहे हैं या पेड़ी लगा रहे हैं। अगर किसी के पास धई खत्म हो जाए, धन खत्म हो जाए, धान्य खत्म हो जाए, तो उसको बोलते थे कि ये निधन हो गया, यानी कि इसके पास में धई नहीं है, धान नहीं है, धन नहीं है, खाने के लिए चावल नहीं है, तो निधन हो गया। और ऐसे व्यक्ति को जो चावल नहीं खा सकता था, यानी जो डेड हो गया, मर गया, अब वो चावल नहीं खा सकता, धन नहीं खा सकता, दही नहीं खा सकता, धान्य नहीं खा, खा सकता, तो उसको कहते थे निधन हो गया। नी शब्द जिसमें लग जाए इसका मतलब नीचे हो गया, डाउन हो गया, तो उसको कहते थे निधन हो गया। निधन का मतलब बाद में मृत्यु यानी मच्चू मान लिया गया। पाली में मृत्यु को मच्चू बोलते हैं, पर इसको मृत्यु के नाम से आज के समय माना गया। ऐसा क्या निधन हो गया, निधन का मतलब दही चावल नहीं खा रहा है, अब ये इसका शरीर बेकार हो गया, चावल नहीं खा सकता, निधन हो गया, या इसके पास चावल नहीं रहे, या बाद में इसको निर्धन भी किया गया। निर्धन का मतलब है जिसके पास में धई या धन्य या चावल ना हो, बाद में इसको धन से, पैसे से, सोने से, चांदी से, रुपए से, बैंक बैलेंस से जोड़ दिया गया। तो निर्धन का मतलब उर्दू में गरीब हो गया कि ये गरीब है। ये जो धन है, अगर इसमें निधन में निध कर दें और निध से निधि कर दें तो निधि माने कहते थे गड़ा हुआ खजाना, रखा हुआ खजाना। गड़ा हुआ खजाना मतलब जो चावल ज़मीन के अंदर पेड़ी जो पौधा लगा हुआ है, वो गड़ा हुआ है, वो गड़ा हुआ खजाना। पैसा रुपया नहीं था उस समय, कोई हीरे मोती नहीं थे उस समय, पर निधि शब्द था। ये निधने शब्द बुद्ध की जो अस्थियाँ मिली हैं, जहाँ सोने के पत्थर मिले हैं, उसके अंदर भी निधने शब्द लिखा हुआ था उस बर्तन पे। तो निधि का मतलब हो गया जो गड़ा हुआ, ज़मीन के अंदर गड़ा हुआ है। लोगों ने बाद में कह दिया कि ज़मीन के गड़े नीचे गड़ा हुआ सोना है, चांदी है, पैसा है, हीरे मोती जवाहर, वो नहीं, जो चावल का पौधा, जो दही का पौधा, जो धान का पौधा नीचे गड़ा हुआ है, उसको निधि बोलते हैं। और ये जो निधि है, अगर इस निधि में सन्नी लगा दें साथ में तो सन्निधि हो जाता है। सन्निधि का मतलब है कि नीचे और सन्नी माने साथ साथ, गड़े हुए, रखे हुए, बैठे हुए। तो सन्निकट यानी सन्निधि हो गया। और सन्निकट अगर बोलते हैं, कहते हैं ये बड़ा सन्निकट है इसका, इसके बड़े सन्निकट हैं, तो इसका मतलब है कि ये इसके साथ में बहुत ज़्यादा क्लोज है, इसका पड़ोसी है। सन्निकट का मतलब पड़ोसी होता है। तो जो सन्निधि है, सन्निधि का मतलब है कि ऐसा गड़ा हुआ खजाना जो साथ साथ रहता है, ऐसा बैठा हुआ खजाना जो साथ साथ रहता है। इसी से बात में सन्निवास बना। सन्निवास मतलब जो साथ साथ रहते हैं, सम्मेलन करते हैं। और इस क्रिया को कहते थे सन्निपातन। और इसको बुद्ध कहते थे सन्निपात बहुल, यानी बहुत सारे लोग जो साथ साथ बैठ के सन्निपात बहुल कहते हैं। तो सन्निपात सानिध्य, और इसी से शब्द बना सनिच्चय। सनिच्चय का मतलब है जिसका समूह साथ साथ है। और एक शब्द और बना सनीचर, सनिच्चय से सनीचर बना, यानी कि जो साथ साथ रहते हैं। और फिर इसमें वार लगा दिया, वार का मतलब होता है आवृत्ति या मौका, तो हो गया सनिच्चय वार। और सनिच्चय वार का मतलब है साथ साथ इकट्ठे रहने का दिन, आवृत्ति। और इस सन्निवार से बना, शनिचर से बना शनिचर्या, सन्निचर्या, यानी कि लगातार रिपीट होने की आदत। चर्या का मतलब आदत पड़ गई, बार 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 साथ बैठने की आदत पड़ गई। और उस शनिचर्या से फिर बना शनिचर, और उस सन्निचर से बना शनिचर, और उस शनिचर को कह दिया मनुष शनिचर, और फिर कह दिया शनिचर का दिन सबसे खराब, और फिर कह दिया शनिवार बहुत मनुष्य है, इस दिन घर से बाहर ना निकलें, और फिर कह दिया कि शनिवार को लोहे का हथियार लोहा साथ ना रखें। और आज शनिवार है, आज शनिवार है, और शनिवार को हम हमेशा ज्यादा लोग जुड़ते हैं, जितने ज्यादा से ज्यादा हो उतने ज्यादा से ज्यादा जुड़ते हैं, और जितने यहाँ हैं और भी लोगों को जोड़े, और भी लोगों को जोड़े। किसी का डिवाइस काम नहीं करता, किसी का करता है, किसी का मोबाइल काम करेगा, किसी का नहीं करेगा, पर कोई बात नहीं, दिन में बैठें, रात में बैठें, सुबह बैठें, क्योंकि ये हमारा मौका है, ये हमारा वार है। जब हम बुद्ध से पहले इस दिन साथ साथ बैठा करते थे, और इसीलिए इसको शनिवार, शनिवार, शनिचरिया, शनिचर और शुभ शनिवार बोलते हैं, यानी कि मंगलकारी शनिवार। आज है मंगलकारी शनिवार। कैसे मंगल करता था? जब बहुत सारे लोग सन्निपात बहुल करते हैं, सन्निकट होते हैं, एक दूसरे के साथ साथ बैठते हैं, एक दूसरे के पड़ोस में रहते हैं, सन्निवास करते हैं, सन्निवेशित होते हैं, सम्मेलन करते हैं, संगीति करते हैं, तो एक दूसरे के दुख दर्द को बांटते हैं। किसी के पास खाना नहीं है तो खाना देंगे, किसी के पास कपड़ा नहीं तो कपड़ा बांटेंगे, किसी के पास में कोई ऐसी कहानी है जो दुख भरी है तो वो अपना दुख बांटेगा, किसी के पास सुख है तो सुख बांटेगा, किसी का कुछ लेन, किसी का कुछ then, किसी का शादी, किसी का ब्याह, किसी कहीं कोई परेशानी है, दुश्मनी है, रंजिश है तो उसका इंतजाम करेंगे कि इसको कोई परेशान ना करे। और हथियारों के साथ रहते थे, सत्थक दंड के साथ, शस्त्र वाले डंडे के साथ। ये हमारी प्राचीन एक परंपरा, प्राचीन क्रिया, प्राचीन चर्या, प्राचीन आदत है। और इस चर्या को, इस चर्या को, इस दिनचर्या को हम भूले नहीं, पर इसके अर्थ बदल के हमको बताए गए। शनिवार तो आज भी खास है, पर उल्टा खास कर दिया। ऐसा नहीं है कि शनिवार से लोग घबराते नहीं, और शनिवार से एक सिंबल बना दिया कि शनिचर जो है वो काला होता है, और सच में काला होता है, क्योंकि जितने भी समण हैं वो अधिकतर काले ही हैं, कोई सफेद नहीं है, कोई अवर्ण नहीं है। अवर्ण का मतलब है, वर्ण माने पाली में होता है रंग, और ए माने नहीं। अवर्ण का मतलब है बिना रंग का, यानी सफेद खाल का। और हम थे सवर्ण। सवर्ण का मतलब है जो सुनहरी, जिसकी आभा है, जो गेहूं जैसा है, जो हिरन जैसा है, जो उगते हुए सूरज जैसा है, ऐसी चमड़ी वाले सवर्ण। हम सवर्ण होते थे, और वो जो सफेद लोग आए वो अवर्ण होते थे।
और बाद में फिर हाइब्रिड बन गया, मिक्स बन गया, तो उसको बोलने, बोलने लगे संकर वर्ण। संकर वर्ण का मतलब है मिक्स रंग के संकर वर्ण बन गए, ना, ना सफेद यानी बिना रंग के और ना रंग वाले। तो जितने भी शनि के जितने भी आप स्तूप देखोगे, थूप देखोगे, वो काले लोगों के होते हैं और काले लोगों के हाथ में इतना खतरनाक हथियार वगैरह दिखाया जाता है। पुराने लोग हैं हम, पुराने शनिचर हैं हम, पुराने शनिचरिया हैं हम, वास्तव में बड़े दबंग और इतने ज्यादा खतरनाक होते थे कि लोग हमसे डरते थे तो माफी मांगने के लिए हाथ पैर जोड़ने आते थे। हमारे पूरे सन्निपात बाहुल के सामने पूरा जब संघ बैठता था तो लोग डर के मारे हाथ जोड़ते थे और शनिवार को जो ऐसे लोग थे जो समण नहीं थे वो दुबक जाते थे, भाग जाते थे, क्योंकि आज सन्निपात बाहुल होगा, ये इकट्ठे होंगे तो आज कुछ भी हो सकता है, इसलिए वो कभी सन्निपात बाहुल के दूर दूर भी दिखाई नहीं देते थे। आज वो सन्निपात बाहुल दोबारा से निकल के आया है, हम समण हैं, दोबारा से इसको कर रहे हैं। इसलिए जो जहां है, जो जैसे भी है, वो सन्निपात बाहुल करे, चाहे दो लोग मिले आपस में, चाहे चार मिले, चाहे दस मिले, चाहे परिवार मिले, चाहे पड़ोसी मिले, चाहे बच्चे मिले, चाहे बूढ़े मिले, चाहे छात्र मिले, चाहे कर्मचारी मिले, चाहे चपरासी मिले, चाहे अफसर मिले, चाहे नेता मिले, पर मिले आपस में। और शब्द याद रखें, सन्निचर्या, शुभ सन्निचर्या, शुभ सन्निवार, ये हमारा शुभ शनिवार है। इसलिए यहाँ जुड़ना बहुत लाजमी होता है और जरूरी होता है कि सारे सारे लोग आए। पर हम यहाँ जुड़ते क्यों हैं, ये सवाल, क्योंकि हम यहाँ लगातार चौदह महीने से एक भी दिन छोड़े बिना, यानी कि जो भारत के अंदर बड़े-बड़े फेस्टिवल उत्सव होते हैं, चाहे वो छब्बीस जनवरी है, चाहे पंद्रह अगस्त है, चाहे वो दशहरा है, चाहे दिवाली है, चाहे गुरु नानक पर्व है, चाहे ईद है, चाहे कुछ भी है, पर ये पोर्टल बंद नहीं हुआ। ये लगातार लगातार एक्सरसाइज कर रहा है और अब तो इसकी मीटिंगें बहुत बढ़ गई हैं, दिन में भी चलती रहती हैं और शाम को तो आठ बजे से लेके ग्यारह बजे तक डेली चलती है, डेली चलती है। कोई नागा इसकी नहीं है, कोई एब्सेंट इसकी नहीं है। पंद्रहवां महीना पांच तारीख को पूरा हो जाएगा। हम क्यों मिल रहे हैं और क्यों यहाँ लगातार इंटरेस्ट लोग ले रहे हैं और क्यों सीख रहे हैं और क्यों सीख के आगे काम कर रहे हैं, हम कर क्या रहे हैं? दरअसल हम अपनी जान बचाने के लिए, अपने बच्चों की जान बचाने के लिए, अपने जीवन को बचाने के लिए हम सब इकट्ठे हो रहे हैं। कोई कह सकता है हमारे जीवन को क्या खतरा है, हमें कौन मारने आने वाला है, कौन मारेगा, हम तो इतनी बड़ी संख्या में हैं। जो मार होती है, मार खाली शरीर को काटना या शरीर में गोली मारना या शरीर को एक्सीडेंट करके मारना ही मार नहीं होती है, वैसे ही नहीं मरता है आदमी। मार के लिए, मारने के लिए अगर आप किसी मनुष्य का मन मार दो, किसी बच्चे का मन मार दो, किसी महिला का मन मार दो, कोई बच्चा आपके पास आए, आपका बच्चा, आपका बेटा, आपकी बेटी, और वो पूछे कि पापा पापा, पिताजी पिताजी, जरा मुझे ये प्रश्न का जवाब बना दो, और बड़े उछलते हुए मन से, खुशी मन से आए कि उसके पिताजी उसका इस सवाल का जवाब देंगे और पिताजी लगे मोबाइल में और हाथ पकड़े झड़क दिया उसका, भाग यहाँ से, क्या उल्टे सीधे सवाल पूछता रहता है या पूछती रहती है। तो आपने सवाल बताया नहीं बताया उससे फर्क नहीं पड़ता, पर बच्चे का मन मर गया और बच्चा उदास होकर चला गया। हुआ कुछ नहीं है, उसने पूछा, आपने मना कर दिया, बात तो छोटी सी है, पर उस बात से उसका मन मर गया क्योंकि उसकी वैल्यू खत्म हो गई। तो ये बुद्ध ने हमें बताया और ये सिखाया कि जो मन की मार होती है वो शरीर की मार से भी ज्यादा खतरनाक होती है। जानवर के अंदर बहुत थोड़ा मन होता है, इसलिए जानवर को फर्क नहीं पड़ता, पर जो मनुष्य है उसके अंदर सबसे ज्यादा मन होता है, सबसे ज्यादा माइंड होता है। इसलिए अगर उसके मन को मार दिया तो उसका पूरा सिस्टम काम नहीं करता, वो मर जाता है। एक औरत ने बहुत बढ़िया खाना बनाया घर के अंदर, पूरी मेहनत लगाई, दिन रात लगा दी और जरा सा नमक फालतू पड़ गया और आपने खाना खाते में नाक मार दिया, क्या खाना बनाया है, कितना नमक डाल दिया, खाना बनाना नहीं आता। औरत का मन मर गया और उसका मन मर गया तो अब उसका काम में मन नहीं लगेगा, चार बातें और खराब हो जाएंगी, कोई बर्तन जल जाएगा, कोई दूध जल जाएगा, उसका मन मर जाएगा, दोबारा सब्जी बनाए ना बनाए, कितने दिन लगे ठीक होने में, कितना पता नहीं। कोई आदमी है दफ्तर में बहुत बढ़िया काम करता है, लाजवाब काम करता है, दुकान पे काम बहुत बढ़िया करता है, लेबर मजदूर बहुत बढ़िया काम करता है, अफसर बहुत बढ़िया काम करता है, कोई हाथ का कारीगर बहुत बढ़िया काम करता है, कोई कलाकार बहुत बढ़िया गाता है, बहुत बढ़िया, और आपने ये कह दिया अरे क्या गाता है, क्या काम करता है, तेरी की तो अकल खराब है, तुम्हारी तो जात ऐसी है, तुम्हारा तो धर्म ऐसा, तुम्हारा तो ईमान ऐसा, तुम तो हो ही ऐसे, फलाना ढिलाना। ये सेंटेंस सारे जितने भी हैं, जितने भी वाक्य हैं, ये उस व्यक्ति को खत्म करने के लिए, उसके काम को खत्म करने के लिए, उसके मन को खत्म करने के लिए। मन मर गया तो वो कोई काम नहीं करेगा, घर पे आएगा तो बीवी से लड़ेगा क्योंकि मन मरा हुआ है, बच्चों पर उतारेंगे तो परिवार का परिवार तहस नहस हो गया। बहुत ज्यादा मन मर गया तो शराब पीना शुरू कर देगा, नशा करना शुरू कर देगा, उसका विरोधी हो जाएगा। बहुत ज्यादा मन मर गया तो हथियार भी उठा सकता है, आक्रमण कर सकता है। बहुत ज्यादा डिप्रेशन में आ गया तो कुछ उल्टा सीधा भी कर सकता है। मन को मारना शरीर के मारने से और वचन के मारने से ज्यादा खतरनाक है। वचन से कैसे मारा जाता है? वचन से ऐसे मारा जाता है कि कोई टोंट कस दिया, कोई उल्टा सीधा कोई बात कह दी किसी में, थोड़ी बहुत इधर उधर के कह दिया, अरे तो है ही ऐसा, इसके तो बाल ही बेकार हैं, इसकी तो आंख ही टेढ़ी है, इसकी तो नीयत ही खराब है, अरे तो चलता ही बेकार है, अरे तो छोड़ो पर है को, अरे इसको देखो ही मत। ये वो सेंटेंस हैं जो काम में, घर में, परेशानी में, इधर उधर लोग रोजों को सुनाए जाते हैं। इसे वचन की मार बोलते हैं। वचन और दूसरी वचन की मार होती है कि किसी को सुनो ही मत, यानी कोई व्यक्ति अपनी फरियाद कर रहा है, अपनी बात कह रहा है, आप उस पर सुनो ही मत। जैसे आप मुझे अगर खत्म करना चाहें, तीन सौ उन्नीस आदमी हैं, तो सारे के सारे अगर यहाँ से पोर्टल छोड़ के चले जाएं तो मेरे वचनों का खत्म हो जाएगा। हालांकि मुझे फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि मैं vipassana वाला व्यक्ति हूं, मैं चीजों को समझता हूं। तीन सौ उन्नीस आदमी है तो भी, और उन्नीस है तो भी, और कोई नहीं है तो भी, और मैं वीडियो बना के भेज दूं तो भी, ये चीजें पार हो जाती हैं। अगर आप धर्म को समझ जाते हैं, डॉक्टर Ambedkar को समझ जाते हैं, कबीर साहब को समझ जाते हैं, अपने महापुरुषों को समझ जाते हैं और अपनी स्थिति को समझ जाते हैं, तब फर्क नहीं पड़ता। मगर साधारण आदमी को फर्क पड़ता है। और तीसरा होता है काया की मार, शरीर की मार। जिस जो आदमी मन से नहीं मरता, जो आदमी वचन से नहीं मरता, बात से नहीं मरता, उसको फिर पिटाई करेंगे, उसकी उसकी टांग तोड़ेंगे, उसको धक्का मारेंगे, उसके कपड़े फाड़ेंगे, उसके ऊपर कुछ डाल देंगे, कोई चाय फेंक देंगे उसके ऊपर, कोई कलम फेंक देंगे, कोई एसिड फेंक देंगे, कोई उसकी एक्सीडेंट करा देंगे या उसे गोली मार देंगे या मरवा देंगे। बहुत सारी बातें जो चलती रहती। तो इन सब में जो सबसे खतरनाक मार है, जो हमारी मृत्यु का कारण है, जिससे हम जूझ रहे हैं, वो है मन की मार। बाकी सबको तो हम देख लेंगे, कोई समस्या नहीं, हमारी संख्या बहुत ज्यादा है, जिनकी संख्या ज्यादा हो वो जीत जाते हैं। पर मन की मार ऐसी होती है जो दिखाई नहीं देती, और जिसको मारना हो उसको मन से मारा जा सकता है। तो हमारे जो लोग हैं उनको पिछले 400-500 साल से मन से मारा जा रहा है, और मन से मारते मारते उनकी यह हालत कर दी है कि उन्होंने पढ़ना छोड़ दिया, उन्होंने लिखना छोड़ दिया, वो पढ़ाई भूल गए, वो लिखाई भूल गए, वो आडंबर में आ गए, वो शराब पीने लगे, वो जुआ खेलने लगे, वो बीड़ी सिगरेट गुट गुटखा खाना खाने लगे, वो अपना टाइम खराब करने लगे, उनका परिवार में रुचि खत्म हो गई, उन्होंने काम छोड़ दिए, जो काम आते हैं वो करते नहीं क्योंकि उनको डिमोरलाइज किया जाता है, काम का पैसा नहीं मिलता, मन मारा जाता है। किसी ने काम किया और कह दिया भग जाते रख किस बात का पैसा है, तो उसका मन मर जाता है, शरीर मर जाता है, पूरे दिन तो लगा और बाद में उसको भगा दिया, पैसा भी नहीं दिया, और पैसा मांगा चार डंडे और मार दिए, और ज्यादा पैसे मांगे तो हाथ पैर तोड़ दिए, और अच्छा खासा इलाज करा गया हो। ये मन को मारने का जो सिस्टम है, ये मन की जितनी सारी सारी कलाएं हैं, ये 128 प्रकार की चीजों से बनती हैं और बावन प्रकार का मन होता है। हर एक प्रकार का मन चलता है, खुशी का मन है, दुख का मन है, अफसोस का मन है। जो मन आता है वो कसैला मन होता है, उत्तेजित मन होता है, क्रोधित मन होता है, स्नेह वाला मन होता है, मृदु वाला मन होता है, करुणामय मन होता है। बहुत सारे मन के प्रकार हैं, ये लगातार बदलते रहते हैं, चलते रहते हैं। ये सब बुद्ध ने सिखाए, हमने भी सीखे। पर जिन लोगों ने हमको इस स्थिति में पहुंचा दिया, उन्होंने इसका उल्टा इस्तेमाल किया और अच्छा इस्तेमाल किया, क्योंकि उन्होंने अपने आप को बढ़ा लिया और हमको खत्म किया। पर हम अपनी कला को नहीं सीख पाए। महाश्रमण हमारा, बुद्ध हमारा, पर हम उसकी कला का इस्तेमाल नहीं जानते हैं। इस कला के इस्तेमाल को ही हम यहाँ बताते हैं कि कैसे आपको अपने मन के बल को बढ़ाना है और कैसे मन के बल को मनोबल से आपने सारी चीजें जीतनी है। इसलिए हम इकट्ठे होते हैं। एक तो इकट्ठे होने से मन बल अपने आप ही बढ़ जाता है। एक बार लगे यार इतने सारे आदमी हैं, ये तो हमारी दरअसल वर्चुअल जो काल, जो काल्पनिक और आभासी हमारी ये संगति है, जो संगति हमारी एक्चुअल लगती है, जो जमीन पे लगती है, जो आभासी नहीं है, जो वास्तविक है, उसमें तो हमारा जो मनोबल है बहुत ज्यादा बढ़ता है और बहुत ज्यादा हम आगे अपनी ताकत महसूस करते हैं।
तो ये जो काम चल रहा है लगातार लगातार भारत में हमारे बच्चों को मारने का और हमें मारने का, वो कई तरीके से है। कई तरीके से कैसे है? पढ़ाई महँगी कर दो, स्कूल बंद कर दो, पढ़ेंगे नहीं। पढ़ेंगे नहीं तो जानेंगे नहीं जानेंगे नहीं तो तेज़ी से तरक्की नहीं कर पाएँगे, तेज़ी से इकट्ठे नहीं हो पाएँगे। रोज़गार छीन लो, काम मत दो, या इतना पैसा दो कि बस रोटी खाए और मजदूरी करता रहे और हमारा काम करता रहे। पर इससे ज़्यादा ना सोचे और एक टाइम की रोटी रोटी दो, इतनी तनख्वाह दो कि इसके बच्चे और ये एक टाइम खाना खा सकें, जीवित रहे बस। दो टाइम खाना खाएँगे तो दिमाग ठीक हो जाएगा, सेहत ठीक हो जाएगी तो दिमाग अच्छा हो जाएगा, तो फिर सोचना शुरू कर देगा, तो लड़ने की ताकत आ जाएगी, पर इतना खाना मत दो। बीमार हो जाए तो अस्पताल ऐसा दो कि बीमारी कभी ठीक ही ना हो, बीमार होके मर जाए तो बीमार होके मर जाएगा, दवाई होगी, डॉक्टर होगा, पर इलाज नहीं होगा, महँगा पैसा है, पैसा है नहीं तो बात नहीं बनेगी। तो इकट्ठा मत होने दो, इसलिए इनके जो पुराना संघ है, समण संघ है, उसको हमेशा तोड़ के रखो। तो इनकी जातियों को जो विभाजन है, जो संघ को बना के जातियाँ बनाई गई हैं, उनको ऊँचा नीचा करते रहो, उनको आपस में इलझाते रहो, उनको लड़ाते रहो और एक दूसरे के हाथ में डंडा देके पटवाते रहो, चढ़ाते रहो, तो ये आपस में लड़ते रहे और इनको याद मत होने दो कि ये कभी समर्थ थे और ये कभी एक भाई थे। इन पे धन और संपदा है, उनकी धन संपदा को इकट्ठा कहीं करा लो, जैसे बैंक वगैरह में करा लो और उस बैंक में से पैसा लेके कहीं इधर उधर कर दो या उस पैसे को सारा गायब कर दो या पैसा इधर उधर बांट दो, इनका पैसा चला जाएगा, या चीजें महँगी कर दो, इतनी महँगी कर दो कि ये कमाए सौ रुपए और वो चीज आए दो सौ रुपए की, तो इनका सारा पैसा छीन लो, इनका धन छीन लो, तो इनकी इज़्ज़त छीन लो, इनको हमेशा गाली बको, इनको ये कहते रहो कि तुम्हारे बस की कुछ नहीं है, तुम कुछ नहीं जानते हो, तुम तो ऐसा हो और तुम तो श्रम करने वाली की औलाद हो, तुम तो श्रमिक हो, ऐसा कह कह के इनको लताड़ते रहो और इनको नीच और छोटा कह कह के इनको कहते रहो। ये सारा सिस्टम जितना भी है ये मनोवैज्ञानिक सिस्टम है। और कमाल की बात यह है कि इस सिस्टम के जन्मदाता बुद्ध हैं, पर बुद्ध ने इस सिस्टम का नेगेटिव इस्तेमाल करना, उल्टा इस्तेमाल करना नहीं सिखाया। उन्होंने हर शब्द के आगे सम्यक सम लगाया, पर जो शैतान है वो तो सम्यक सम करेगा नहीं, जो शैतान है वो तो असम्यक करेगा, असम करेगा, असम्यक असम ये काम करेगा और वही काम करता है। शैतान हमेशा उस चीज को उल्टा घुमाता है जिससे चीजें ठीक होती है, तो उल्टा घुमा दिया उसने, और उल्टा घुमाने के बाद में जो लोग यहाँ निन्यानवे परसेंट से ज्यादा थे उनकी संख्या कम होने लगी, क्योंकि उनके बच्चे मरने लगे, अस्पताल में दवाई नहीं, स्कूल में पढ़ाई नहीं, रोजगार नहीं, काम नहीं, खाना नहीं, इज्जत भी नहीं, धन भी नहीं, सुरक्षा भी नहीं। उनकी बेटियों को, उनको बेटे को ले जाते हैं, कोई रेप, कोई मर्डर करता है। ये सारी चीजें सारी दुनिया में चलती हैं, पर सारी दुनिया में ऐसा नहीं है कि लगातार चलती रहेंगी, इसका इलाज है और इसका इलाज भी बुद्ध ने दिया है, इसका इलाज भी महापुरुषों ने दिया है। और बुद्ध ने इलाज बनाया नहीं है, बुद्ध को उनकी विरासत में मिला, उनके पूर्वजों से मिला, जिस संघ के वो मेंबर थे, शाक्य संघ के मेंबर थे, और उनको भी कहाँ से मिला? प्रकृति से मिला। कैसे मिला? जितने लोग थे हम सारे सारे, हमारी राष्ट्रीयता क्या थी? समण। जैसे आज हम अपने आप को भारतीय कहते हैं, उस समय हम सारे समण थे तो समण कहा करते थे। तो समण हमारी राष्ट्रीयता थी, हमारी पहचान थी, सारे समण थे। बाद में कुछ लोग आए जो हमारी विचारधारा के विपरीत थे, वम थे, वमती थे, उल्टे थे, उनको हमने वमन कहा। वो हमारी विचारधारा के विपरीत थे और वो याचक थे। याचक मतलब मांगने वाले थे। वो हमेशा मांगते थे, क्योंकि जो बाहर से आदमी आता ना उसका घर, ना खेत, ना खलियान, ना कोई गांव, ना कोई शहर, ना कोई मोहल्ला, वो सिर्फ मांगेगा, मांग के खाएगा। तो वो याचक थे, हमने उनको वमन कहा। तो ये जो समण जितनी हमारी राष्ट्रीयता थी और जो हमारी पहचान थी, ये बड़ी ऊंची और ये बड़े कमाल की थी। हम सारे के सारे समण रहे, हम ही राजा, हम ही पढ़ने वाले, हम ही पढ़ाने वाले, ये सारी बातें, सारी की सारी चीजें सबको पता है। सम्राट अशोक के समय हमने महा, महाभारत बनाया, इसको कोई नहीं नकार सकता। और सम्राट अशोक ने इस देश को buddhist राष्ट्र बनाया और buddhist राष्ट्र की मोहर लगाई और buddhist राष्ट्र के नियम बनाए, इसको कोई नहीं नकार सकता। ईरान से लेकर बर्मा तक सारे लोग buddhist थे। आप कहीं भी चैलेंज करके बोल सकते हैं, कोई मना नहीं कर सकता, ना कोई मुस्लिम मना कर सकता है, ना कोई ईसाई मना कर सकता है, ना ही कोई आज का व्यक्ति मना कर सकता है। और हम ही व्यापारी थे और हम ही साइंटिस्ट थे और हम ही राजा थे और हम ही सेनापति थे, इसको भी कोई मना नहीं कर सकता। ये हमारी पहचान, समण की पहचान बहुत पुरानी पहचान रही है। और इस पहचान को जो बुद्ध की एजुकेशन है उल्टा करके आज हमको इस स्थिति में पहुंचा दिया कि हमको इकट्ठा होना पड़ रहा है अपनी एग्जिस्टेंस के लिए, अपने अस्तित्व के लिए, अपने आप को बचाने के लिए, अपने बच्चों को बचाने के लिए। क्योंकि आगे आने वाले जो समय है वो बड़ा कठिन है। कठिन इसलिए है क्योंकि सारा काम मशीनें करेंगी, मनुष्य की जरूरत नहीं पड़ेगी। सफाई का काम मनुष्य करेंगी, जो कपड़े बनाने का सारा काम मशीनें करती हैं। अब तो सामान लाने ले जाने का काम भी ड्रोन करते हैं, मशीनें करती हैं। जो रेलगाड़ी हैं वो बिना ड्राइवर के आ गई हैं, जो कार है बिना ड्राइवर के टेस्ला कार आने वाली हैं। धीरे धीरे मनुष्य की कमी, मनुष्य की जरूरत खत्म होती जा रही है। और मनुष्य की जरूरत खत्म होती जा रही है तो मनुष्यों को भी लगातार खत्म किया जा रहा है। कुछ लोगों को ज्यादा मनुष्य नहीं चाहिए पृथ्वी पे, तो वो उसको खत्म कर रहे हैं। तो खत्म करने का तरीका यह है कि सीधा सीधा खत्म नहीं किया जा सकता, क्योंकि मनुष्य मनुष्य को जब सीधा सीधा खत्म करता है तो उसका एक बुद्ध के अकॉर्डिंग एक बहुत बड़ा पाप आता है जो उसके परिवार को भी नष्ट करता है। इसलिए डायरेक्ट किलिंग ना करके इनडायरेक्ट किलिंग की जा रही है।
इनडायरेक्ट किलिंग का मतलब है अप्रत्यक्ष रूप से मारा जा रहा है। अगर बीमार है तो दवाई मत दो, अगर शरीर तगड़ा है, पढ़ा लिखा है तो काम मत दो, अगर इज़्ज़त है तो इज़्ज़त छीन लो, अगर धन है तो धन छीन लो, और अगर इकट्ठे हैं तो उनको इकट्ठा मत होने दो। ये जो इकट्ठे हैं तो इकट्ठा मत होने दो, यहाँ तोते की जान अटकी पड़ी है। अगर हम इकट्ठे हो जाते हैं, जैसा कि बुद्ध ने कहा, जैसा कि बाबा साहब ने कहा, जैसा कि महापुरुषों ने कहा, जैसा कि सारे लोग कहते हैं, साधु संगत करो। साधु का मतलब है शांत लोगो, संगत का मतलब है संगत, साथ साथ गति करो, संग संग गति करो, एक साथ रहो। जैसा कि महापुरुषों ने कहा है, एक ओंकार, एक रहो, एक एक ही सब कुछ है। और उंगली उठा के बार बार कहते हैं एक होना है, एक होना है। और हमारे लोगों को कह दिया ये एक कोई ऊपर बैठा हुआ है उसके लिए एक है। अरे भाई, वो नीचे जो लोग हैं उनके लिए एक बोला है, एक रहो, एक होके बोलो। अगर हम सब एक हो जाते हैं तो संविधान ये कहता है कि जिसकी जितनी संख्या भारी, कर लो अपनी कारगुजारी, जो कारगुजारी करनी है आपने वो कर लो, पर संख्या ले आओ। अगर संख्या इक्यावन परसेंट है तो जो चाहे पास करा लो, जैसे चाहो वैसे करो, हटा दो मशीनों को, लगा दो काम पे। ये जितने भी बेरोजगार लोग हैं सबको काम पे लगा दो, ये जितनी भी इंडस्ट्री है उन सबको बढ़ा लो, जितनी चाहो उतनी इंडस्ट्री खोल लो, जितने चाहो उतने काम खोल लो। काम इतना है इस पृथ्वी पे कि आठ अरब की जगह अगर सोलह अरब लोग भी हैं तो वो भी खप जाएँगे। पर जिसकी नीयत काम देने की ना हो, जिसकी नीयत लोगों को दवाई देने की ना हो, जिसकी नीयत लोगों को सही डिस्ट्रीब्यूशन देने की ना हो, और जिसकी नीयत देश में पैसा बांटने की ना हो, उससे लड़ उससे लड़ नहीं सकते आप। पर अगर इकट्ठे हो जाते हैं तो आपका राइट, आपका हक आपके हाथ में है, क्योंकि जितने ज्यादा लोग एक साथ होंगे वो अपने नियम खुद बना लेते हैं, और उसी को संविधान कहते हैं और उसी को विधान कहते हैं। ये जो भारत के अंदर जो सिस्टम है और जो दुनिया के डेमोक्रेटिक सिस्टम है, उसमें कोई कहता हो कि संविधान नियम बनाता है, संविधान नियम नहीं बनाता। संविधान तो ये कहता है कि आधे से ज्यादा लोग आ जाओगे तो नियम बना लो और मेरे अंदर लिख दो, जो लिखोगे मैं मानूँगा। और फिर दोबारा आधे से ज्यादा लोग आ गए, उन्होंने कुछ नियम लिख दिया तो फिर वो मानूँगा। मैं वही बात मानूँगा जो आधे से ज्यादा लोग कहेंगे। ये संविधान कहता है। यही संविधान की सबसे बड़ी जीत है और यही संविधान की चाबी हमें काम आ सकती है। छोटा सा काम करना है, इकट्ठे होना है। इसके लिए पढ़ाई जरूरी नहीं है। कोई कहे कि हमको बहुत सारे पीएचडी, डॉक्टर, डॉक्टरेट आदमी चाहिए, हमको विदेशी से यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए लोग चाहिए, या हमारी टॉप यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए लोग चाहिए, हमको बड़े बुद्धिजीवी चाहिए, कोई जरूरत नहीं है। एक बुद्धिजीवी एक ही वोट के बराबर है। एक पढ़ा लिखा जो डॉक्टर है, प्रोफेसर है, एक वोट के बराबर है। और जो नाले पे कोटी, जो जो नाले पे झोंपड़ी डाल डाल के रहता है, वो भी एक वोट के बराबर है। यानी सामाजिक वैल्यू जो है, संवैधानिक वैल्यू जो है, जो संविधान की निगाह में जो वैल्यू है, जो डॉक्टर Ambedkar ने बहुत समझदारी के साथ रखी है, वो जो नाले पे हमारा आदमी बैठा हुआ है उसका भी एक वोट है, और जो जेएनयू यूनिवर्सिटी में, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में जो प्रोफेसर बना हुआ है, हमारा समण है, उसका भी एक वोट है, दोनों बराबर हैं। कोई कहता है बहुत बड़े धनवान होंगे तो बात बनेगी, बिल्कुल जरूरत नहीं है। कोई अगर मिलेनियर है जिसके पास में अरबों खरबों रुपया है और वो हमारे समण समाज का है, और कोई फकीर है मांग के खाता है, किसी बुद्ध विहार में काम करता है, या कोई भिक्खु है जो जीवन कमाता नहीं, दोनों का बराबर है मामला, दोनों का संवैधानिक वैल्यू बराबर है, दोनों की वोट बराबर है, दोनों संविधान दोनों की बात बराबर सुनता है और दोनों की वैल्यू उतनी है। कोई आदमी ये कहे कि मैं तो बहुत जानकार हूं, मैं तो बहुत अच्छा बोलता हूं, मैं तो बड़ा समझदार हूं, मैं तो लोगों को बड़ा समझाता हूं, और कोई समझने वाला है जो बिल्कुल पीछे बैठा हुआ है और उसकी समझ में नहीं आता है, तो दोनों का वैल्यू बराबर है संविधान की निगाह में, समझाने वाले का भी और समझने वाले का भी। कोई ये कहे कि जो छात्र है उसका वैल्यू और जो छात्र नहीं उसका वैल्यू अलग अलग है, तो सारी वैल्यू बराबर है। इसलिए जो बुद्ध ने कहा, उन्होंने कहा संघं शरणं गच्छामि, संघ की शरण में आना है। और बाबा साहब Ambedkar ने कहा ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज का मतलब है संघ में आना है। हमारे लोगों ने इसको संगठन समझ लिया। संगठन का मतलब है संग संग रह के जिनमें ठनती है उनको संगठन बोलते हैं। इसलिए जितने भी, ये पाली का शब्द है, आप चेक कर लेना इसको, संगठन का मतलब है संग संग रह के जिनमें ठनती है आपस में, जिनमें लड़ाई होती है। इसलिए जितने भी हमारे संगठन बने हैं वो एक के दो, दो के चार, चार के आठ के सोलह के बत्तीस के चौसठ के, लगातार लगातार वो टूटते जा रहे हैं और उनमें आपस में ठनती जा रही है। वो एक दूसरे की चेहरा भी देखना पसंद नहीं करते, एक दूसरे से बात करना पसंद नहीं करते। आप अगर अपना ध्यान से देखोगे तो आप ये पाओगे कि पूरे समय जितने भी अब तक सत्तर साल में जब से बाबा साहब ने हमें ये संविधान दिया है, तब से जितनी भी हमारी राजनीतिक पार्टी हैं, जितने भी हमारे धार्मिक लोग हैं, धर्म को चलाने वाले लोग हैं, भिक्खु हैं, जितने हमारे <coughs> छात्रों के, स्टूडेंटों के, नौजवानों के नेता हैं, जितने हमारे सरकारी कर्मचारियों के नेता हैं, जितने भी हमारे आर्थिक दलों के नेता हैं और जितने भी हमारे सामाजिक काम करने वाले जो संगठन है उनके नेता हैं, बाबा साहब के जन्मदिन पे भी इकट्ठा बैठ के चाय नहीं पीते वो। और जन्मदिन की तो बात छोड़ो, जो मरण दिन आता है छह दिसंबर का, उस पर भी एक साथ अफसोस प्रकट नहीं करते कि बाबा साहब हम शर्मिंदा हैं और वो मूर्ख अभी तक जिंदा है। इस बात के लिए भी वो अफसोस प्रकट नहीं करते। इससे ये पता चलता है कि हमारी हालत बहुत ज्यादा खराब है। हमारे तो संगठन भी इकट्ठे नहीं है, हमारे तो लोग भी इकट्ठे नहीं है, पर इससे घबराने की, इससे डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लोगों ने संगठन बनाए हैं और संगठन का जो लास्ट रिजल्ट आता है वो टूट आता है, टूटना आता है, उनका नियति टूटना है, क्योंकि उनका जो स्ट्रक्चर बना हुआ है वो जिस आधार पर बने हुए हैं उनका कोई मालिक होता है, हर संगठन का कोई मालिक है। और संगठन कभी भी समाज के प्रति उत्तरदायित्व तो नहीं होते, वो समाज को जवाब नहीं देते, क्योंकि संगठन समाज के कहने से नहीं बनते, संगठन लोग खुद बनाते हैं।
कोई पहले मालिक होता है, वो कहता है एक संगठन बनाऊंगा, बना ले भाई, अपने आप बनाता है, अपने आप ही समस्या पैदा करता है, अपने आप ही रसीद लेता है, अपने आप ही चंदा लेता है और अपने आप ही चंदे से अपना काम चलाता है। ये एक व्यापार हो गया है। दरअसल संगठन अब एक व्यापारिक काम है, पर संगठन का आज तक कोई परिणाम नहीं आया। कोई बहुत ज्यादा लोग कहे कि जी संगठन के परिणाम आए तो वो गिना दे, बता दे। यहाँ जो ये पोर्टल है रोज खुलता है, कोई बताए कि संगठन के क्या परिणाम आए। संगठन कभी अपने उद्देश्य को प्राप्त नहीं करते, पर संगठन हम हमेशा टूट फूट में काम करते हैं और जो संघ है उसमें हमेशा उद्देश्य प्राप्त होता है, क्योंकि संघ में संगठन की कोई बीमारी नहीं होती। ना तो संगठन का, ना तो संघ का कोई मालिक होता है, ना ही संघ के अंदर पैसा और चंदा लिया जाता है, ना ही संघ के अंदर किसी व्यक्ति की चलती है, ना ही संघ व्यक्तिवाद में जाता है, ना ही संघ व्यक्ति पैदा करता है, ना ही संघ के अंदर कोई नेता होता है, ना ही संघ के अंदर मंच माला होती है, ना ही पद और प्रतिष्ठा होती है, ना ही वाहवाह होती है, ना ही उसमें अध्यक्ष होता है, ना ही उसमें जनरल सेक्रेटरी होता है। उसमें तो साधारण लोग होते हैं और वही चलाते हैं और चलता है। लोगों को यकीन नहीं होता कि संघ ऐसे चल सकता है, क्योंकि देखा नहीं ना कभी। बुद्ध ने चलाया संघ, बुद्ध से पहले चलाया समण लोगों ने संघ, बुद्ध के पिताजी ने संघ चलाया, उसके बाद ashok ने संघ चलाया, तो लोगों ने देखा नहीं, समझा नहीं, भूल गए। पर याद कराने में कोई मुश्किल नहीं है। बाबा साहब Ambedkar ने जो संविधान दिया है वो संघ के आधार पर दिया है। वहां व्यक्तिवाद नहीं है, वहां लोग लोगों को चुन के भेजते हैं और वो लोग चुन के एक ऊपर नेता बनाते हैं जिसको प्रधानमंत्री बोलते हैं, और वो काम करता है। लोगों को पसंद आए तो प्रधानमंत्री, नहीं आए तो उसको हटा देते हैं। ये संघ का स्ट्रक्चर बाबा साहब ने दिया है, पर हमारे संगठन के लोग नहीं समझे। वो कहते हैं कि संविधान बचाएंगे, संविधान बचाएंगे। अरे भाई, आप संविधान कैसे बचा लोगे? आप कहते हो कि किसी को सांप ने काटा और सांप काटे का इलाज करेंगे, और सांप को आप फिर दोबारा सांप कटवा के इलाज करोगे, कैसे कर लोगे? आप खुद टूटे हुए हो, फिर किसी को कैसे जोड़ सकते हो? आप तो जहर पे जहर खाए जा रहे हो, तो मरना आपका तय है। पर संघ इन सबसे अलग रहता है, इसलिए यहां लोग इकट्ठे हो रहे हैं एक बिल्कुल पुराने और आज के नए तरीके के साथ, जिसको समण संघ बोलते हैं। समण इसलिए क्योंकि हम समण हैं, और ये समण संघ लगातार लगातार लोगों को जोड़ रहा है, और जोड़ने का उद्देश्य है अपना सुख प्राप्त करना, और सुख प्राप्त करने के लिए हमको जीवित रहने की जरूरत है। इसलिए पहला काम कर रहे हैं कि हम जीवित रहें। अगर हम जीवित रहेंगे तो बाकी काम हम बाद में कर लेंगे, और अगर जीवित नहीं रहेंगे तो हम कोई काम नहीं कर सकते। और जीवित रहने की एक छोटी सी शर्त है कि हमको संघ की शरण में जाना है, संघ में जाना है, संघ में रहना है, साथ साथ रहना है। यही सबने कहा है, जीतते भी वही हैं जो संघ में रहते हैं। जो जानवर संघ में रहता है वो शिकार करता है, और जो संघ से अलग हो जाता है उसका शिकार हो जाता है।
जब तक हिरन एक झुंड में रहते हैं, शेर की हिम्मत नहीं होती कि उस पर हमला कर दे। और जैसे ही एक हिरन अलग होता है, जो बीमार है या छोटा बच्चा है या कोई भूल से आ गया है, शेर उस पर झपट पड़ते हैं। पर शेरों का झुंड भी सुरक्षित नहीं है अगर वो संग में नहीं है। एक अकेला शेर अगर जंगल में चलता है तो उसको कुत्तों का झुंड फाड़ देता है, और कुत्ते भी सुरक्षित नहीं है। अगर एक कुत्ता अलग चढ़ता है तो उसको बांग फाड़ देता है, और बांग भी सुरक्षित नहीं है। अगर अकेला बांग चलता है तो उसको शेर फाड़ देता है। ये चैन चलती रहती है। जो अलग रहेगा वो मारा जाएगा और जो इकट्ठा रहेगा वो जिंदा रहेगा, चाहे वो मधुमक्खी है, चाहे मक्खी है, चाहे वो चींटी है। चींटी जैसा छोटा जानवर भी इकट्ठा चलता है, इकट्ठा हमला करता है। मधुमक्खी इकट्ठा हमला करती है, इसलिए जीवित रहती हैं, बच जाती हैं। और समुद्र में छोटी छोटी मछलियां भी इकट्ठी चलती हैं तो बड़ी मछली से बच जाती हैं। और ऊपर जो पक्षी उड़ते हैं वो भी एक ग्रुप में चढ़ते हैं तो बाज उन पर झपट्टा नहीं मारता, क्योंकि एक साथ झुंड में चलते हैं। अगर झुंड में नहीं चलेंगे तो बाज छोटी चिड़िया को लेके उड़ जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। ये बात नेचुरल है, ये प्राकृतिक है, इसलिए जिद्द है हमें जिंदा रहने की और जिद्द है अपने अस्तित्व को बचाने के लिए। जुड़ेंगे तो जीतेंगे, और जो जुड़े हैं वो हमेशा जीते हैं। जब जब जुड़े हैं तब तब जीत जीते हैं, जैसे जैसे जुड़े हैं वैसे वैसे जीत जीते हैं। और इसे जुड़ने के लिए हम लगातार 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 मीटिंग कर रहे हैं। 28 जो अभी 15 अगस्त आ रहा है, 15 अगस्त की दिल्ली में मीटिंग है, सिर्फ स्पोक के लिए है। जितने स्पोक हैं जो आ सकते हैं वो आए। स्पोक की खाली मीटिंग है, विकासपुरी बुद्ध विहार में है। अपना खाना, अपना पानी, अपना आसन, अपनी चाय, अपनी कॉफी, अपने बिस्कुट अपने साथ लाएं, क्योंकि 15 अगस्त को कोई मार्केट नहीं खुलती है। मेट्रो से आए या गाड़ी से आए, कैसे भी आए, सुबह 9 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक सिर्फ स्पोक से बातचीत होगी। उसके बाद में 21 तारीख की गाजियाबाद में मीटिंग है। उसके बाद में 28 तारीख की गढ़ मुक्तेश्वर में मीटिंग है, जिसमें बच्चों से जाना है, महिलाओं की मीटिंग है, महिलाओं की संगति है। 23 सितंबर को हम बड़ोदरा में संकल्प दिवस मनाएंगे, जहां बाबा साहब Ambedkar की पिटाई हुई थी, उनको घर से बाहर निकाला, लट्ठों से मारा गया, सामान सारा सड़क पे फेंक दिया गया और बाबा साहब ने संकल्प लिया। उस जगह को देखेंगे, वहां जाके संघों को नमन करेंगे, बाबा साहब को नमन करेंगे। उसके बाद में फिर 16 अक्टूबर की 2000 लोगों की लखनऊ में मीटिंग है, जो अधिकतर डॉक्टर वहां आएंगे, पर हम सब भी वहां पहुंचेंगे परिवार के साथ में। और 12 और 13 14 की बहुत बढ़िया मीटिंग संघ के सामने है। सारे बुद्ध विहार जितने बर्मा के हैं, जितने वहां श्रीलंका के बुद्ध विहार हैं, उन सब में हम वहां ठहरेंगे और वहां रुकेंगे। इसके अलावा जो महाराष्ट्र में मीटिंग आने वाली है वो बड़ी है, और फरवरी के अंदर जो मीटिंग रहेगी वो 10,000 आदमियों की दिल्ली के अंदर संगति रहेगी। ये हमारा चलेगा। कंसेप्ट आपको बता दिया है। कोई भी प्रश्न अगर आपको लगता है कंसेप्ट में तो आप बिना पूछे ना जाएं, क्योंकि अगर आप नहीं पूछेंगे तो बात नहीं बनेगी। इसका कारण बताता हूं आपको क्या है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो पूरे भारत में जितने भी संगठन है जिनकी संख्या 29 लाख है, वो एक तरफा है। एक तरफा का मतलब है कि मंच पे आदमी जो बोल देता है उसको जवाब नहीं देता। कोई पूछता भी खड़े होके कि ये कैसे है तो उसको ये कह देता है बाद में पूछना, बाद में बता देंगे। उसके चेले आपको कह देंगे बाद में पूछना, बाद में बताएंगे। कोई भी आपकी बात नहीं सुनता। मगर बुद्ध ने हमें ये सिखाया है, बाबा साहब ने हमें ये सिखाया है कि जब तक आप सवालों के जवाब नहीं दोगे आप किसी भी हालत में ना जीत सकते हो और ना किसी के किसी भी व्यक्ति को जोड़ सकते हो और ना ही कोई बात को अच्छे तरीके से कर सकते हो। बुद्ध ने हमेशा खुद जाके तर्क किए हैं लोगों से या लोगों को बुलाकर तर्क किया है, सवालों के जवाब दिए हैं और सवालों के जवाब दे देकर उन्होंने लोगों का जीता है। और बाबा साहब Ambedkar ने दो साल तक पूरा का पूरा पार्लियामेंट के अंदर जब वहां कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली होती थी, संवैधानिक सभा होती थी, उसके एक एक सवाल, इतने सारे लोगों के एक एक सवाल का जवाब बाबा साहब ने अकेले दिया। छह मोटी मोटी किताबें हैं, अगर कभी पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा। तर्क से हम जीते हैं, तर्क से कभी नहीं भागना चाहिए। इसलिए जिसके जितने प्रश्न हो वो पूछे, आज पूछे, कल पूछे, रोज पूछे, या रोज रोज आते हैं। जितने ज्यादा सवाल पूछेंगे उतनी जल्दी हम मुक्त हो जाएंगे और जितने कम सवाल पूछेंगे उतनी जल्दी हम गुलाम हो जाएंगे। संघं नमामि। धन्यवाद।
साधु साधु साधु, बहुत बढ़िया।
साधु साधु
बहुत बहुत साधु
बहुत बहुत
साधु साधु साधु।
बहुत बहुत साधुवाद सर, एक्सीलेंट स्पीच सर, बहुत बहुत साधुवाद।
साधु साधु।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Sangham शरणं गच्छामि।
Dutiyampi Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi बुद्धं शरणं गच्छामि।
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ शरणं गच्छामि।
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi सङ्घं शरणं गच्छामि।
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi बुद्धं शरणं गच्छामि।
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ शरणं गच्छामि।
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi सङ्घं शरणं गच्छामि।
Sadhu, sadhu, sadhu.